हाई काईज वेलकम डू आईटेक टेकनोलोजीज मैं हूँ हमजा जवेद और आज की इस वीडियो में इंबॉक्सिंग करेंगे ps4 pro controller in blue color तो इस controller में और old controller में difference किया है और आपको ये controller buy करना चाहिए या नहीं तो आपको सारे ही question के answer इस वीडियो में मिल जाएंगे तो दोस्तों वीडियो शुरी करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो red color का subscribe के बटन दबाओ और साथ ही उसके bell icon है उसको भी दबाओ ताकि आप मेरे के latest videos ना मिस कर पाओ तो चलिए start कर लेते हैं आज की वीडियो तो guys सबसे पहले बात करते हैं color की तो काफी जादा colors आजाते हैं इसमें जो main color है वो black है black के लावा blue, red, golden काफी जादा colors में आपको ये मिल जाता है it's depend upon you के आप कौन से color में buy करते हूं but मैंने blue में ब्लू में ब्लू में ब्लू किया क्यूंके blue color काफी जादा popular है PlayStation में अगर अगर आप गोर कोड़ो तो PlayStation की डिस्क और box में भी blue color काफी जादा prominent होता है इसी वजादे मैंने blue में ब्लू में ब्लू में काफी जादा attractive भी लग क्यूंके ये box अमूमन जो है यॉरप और USA की रीजन से में आता है पाकिसान या इंडिया के जो रीजन में आता है वो दूसरा box है तो होता originally controller है बट box थोड़ा बहुत difference होता है तो आप देख सकते है box थोड़ा बहुत damage हुआ है I don't know why के बट ये हुआ हुआ है और खोलते है इसको और अंदर से कुछ documentation तो नहीं मिली और ये controller है और जो पीछे देख सकते हैं वो मेरे पास black controller है जो के playstation 4 fat version के है उसमें कोई जादा difference नहीं है और अब हम बात करते हैं playstation 4 के controller की तो अब देख सकते हैं काफी जादा simple और beautiful looking controller है ये और इसके मैं अगर आपको बता तो काफी जादा deep blue color आ रहा है इसमें काफी जादा खुबसूरत लग रहा है ये blue color और इसमें जो काफी जादा changes वो ये है कि जो आप देख सकते हैं light light हमारे touch pad पे भी आ जाती है और इसके लावा थोड़े बहुत minor से changes है जैसा कि vibration में थोड़ी बहुत changes है उसके लावा battery same ह और जो old चीज़ें हो सेम ही है बाट आपको थोड़ी बहुत चीज़े latest मिल जाती है और इसकी compare कि मैं वीडियो अलग बनाऊंगा तो वीडिय जूर देखिए काफी जादा difference है इस controller में और दूसरे controller में तो अब बात करते हैं आपको ये controller buy करना चाहिए यानि तो अगर आप यूज में buy कर रहे हैं तो आप old वाला buy कर सकते हैं कर आप new buy कर रहे हैं तो आप ये वाला buy कर सकते हैं तो दोस्तो that's it for today